Good Morning Friends, Welcome back to the Channel So Friends, आज हम बात करेंगे एड़िटिंग के बारे में, वीडियो एड़िटिंग के बारे में और YouTube Creators के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टन है क्योंकि अगर YouTube Creators चाते हैं कि उनकी वीडियोस इंप्रूफ करें और grow करें अपलोड करने के बाद भी तो ये वीडियो आप जरूर देखिए ये आपको जरूर हैंप करेंगी क्योंकि आज हम बात करेंगे वीडियो एडिटिंग यूटूब जो प्रोवाइट कर ले हैं आप तो आप इस वीडियो निकित दि देखिया अप कि आको पूरे फीचर किये हैं हम सबकी Leskा ँपरेंगे है केरेंगे तो हम स्क्रीं पेज़ते हैं स्क्रीन में जाने से पहले like, subscribe and share it and the bell press the bell button for regular updates so चलिए, श्क्रीन पे चलते है, आपके सामनी स्क्रीन पे जाँगा so friends हम अपने एक computer screen पे आगए है computer screen में हमने एक YouTube स्टूडियो में आगए है YouTube स्टूडियो में आप देखां के वीडियो के option में जाएंगे जो भी वीडियो अपने एडिट करनी है आप चूज कर सकते हैं तो जैसे मैंने ये वीडियो स्लेट कर ली अब इसके पैंसिल वाले साइन पे आप ट्लिक करेंगे तो इसकी सारी वीडियो के डिटेल साजेंगी और साथ में ये जो है एडिटर का भी ऑप्शन आ जाएगा इस एडिटर के ऑप्शन पे आप क्लिक करिएगा तो ये विंडो खुल जाएगी एडिटिंग वाली तो इसमें आप देख सकते हैं ये टाइम लाइन है ये audio section है blur parts भी एड कर दिये हैं youtube ने एड कर दिये हैं बहुत अच्छा option है blur का जो भी आप part hidden करना चाहते हैं प्रेविट करना चाहते हैं तो आप इस facility से कर सकते हैं और ये blur part की जो facility है even कई जो external video editors हैं उसमें भी अब ये facility नहीं है जो normal वाले हैं जो प्रॉफेशनल है जो एबएज वाले वीड vendors हैं उसमें ब्लर पार्ट की फीचर है जो नॉर्मल वीड वीड इडिटर है जो प्रॉफेशनल वीडियो ॉद्ध नहीं है उसमें अभी भी ब्लर पार्टी standards नहीं है उसमें अभी भी add होगी है, इसके बारे में भी हम जानेंगे, तो पहले हम trimming के बारे में देख लेते हैं, कैसे वीडियो को कट करने, कौन सा portion आपको कैसे खटाना है, वो हम देख लेते हैं, क्योंकि अपलोट करने के बार भी हमें कई editing कईबारी करनी पढ़ जाती है, अब जैसे यह जो वीडियो है अब मैं इसके स्टाइडिम जाता हूं अब जैसे यहां है वीडियो मुझे यहां तक वीडियो नहीं चाहिए मैं आपको एक्जैंपल के तोर पे जा रहा हूं बट अभी तो मुझे चाहिए पर पैसे मैं बाप को बता रहा हूं कि अगर नहीं चाहिए, यहां तक मुझे, तो पहले मैं इसमें त्रिंफ पने देज़कें कहां फिर हो जो सब्सक्राइद वार में ओब देला नुदोर, दैगी split के option पे click कर दिएगा तो दोनों बार जो है mode bold हो जाएगी mode भी हो जाएगी तो जो first वाली बार से आप इसको drag करेंगे button mouse का button दबा के left वाला button दबा के इसको drag करेंगे वहां तक ले आएएगे तो यह जो portion है आपका black हो जाएगा छुप जाएगा छुप जाएगा मतलब यह cut हो जाएगा तो यह हम preview का option में दबाएंगे तो आप देखें के preview का option यहां से starting होगी यहां से starting होगी यह जो portion है यह हट गया है तो यहां पे आप save का button है इसको save कर देंगे और इसमें यह भी facility है जो जो आपने किया हुआ है उसको आप undo भी कर सकते ह आप नहीं चाते हैं यह मैंने गलत किया तो undo कर सकते हैं यह जो changes आपने किया इसको discard करना चाते हैं discourge कर सकते हैं इसमें देखे यह जूम का भी option है पाना को आप जब़ेसम कर ना चाते हैं ताकि आप अच्छी तरह से cutting कर सके हैं तो इसको जरूर जूम कर दिजिए यह तो यह जो वीडियो है आपने 20 से जैसे कट करनी है जैसे आपने यहां से कट करनी है इसमें आप ट्रिम का बटन दबाईए नीचे स्प्लिट का ओप्शन आएगा स्प्लिट के बटन पर दबाईए तो जहां तक आप करना चाते हैं उसको ड्रैग कर दीजिए यह जो कर लीजिए जैसे मैंने यहां पर वीडियो पे प्लिक किया उप्लिक जो होती थी तो इसलिए उन्हें ने दो लड़कों को वहां पर अना पार्शन लेकर लिए एक जो इनकी स्थी वह तर भातिया आप यहां से स्टाप कर रहता है और आ सकती है बट इनके पेरेंस में उनक थे क्वाल करने स्टाप करने यहां इसे सेव कर सकते है और सब्सक्राइब ज Appreciate है यहां पे इंडिटिंग नहीं तो add कर सकते हैं, अपनी वीडियो में music दे सकते हैं, तो हम इसका undo कर देते हैं, क्योंकि मुझे नहीं लेना है, अब आते हैं blur के parts में, blur के parts में आप देखे, जब आप इस पे click करेंगे, इसमें दो option आएंगे, face blur करना है, custom blur करना है, जैसे आप face blur पे करेंगे, तो वो detect करेगा face को, तो अभी processing चल रही है, face को detect करने में ये बड़ा time देता है, so friends आप देख सकते हैं, इसमें face detect कर लिया है, तो आप इस पे click करेंगे, और apply पे कर देंगे, तो जब आप करेंगे, आप देखिए, यहाँ पे blur आ गया है, और यहाँ पे timing आ गी है, कि आपको कब से कब तक का रखना है, यह timing आप देख सकते हैं, आ चुकी है, अब यहाँ पे एक minute तक का दिखा रहा है, अब मैं देखिए, यहाँ पे जैसे video चलाता हूँ, तो यहाँ पे देखिए, एक minute के आगे किया, तो यह face blur हट गया, तो आप यहाँ से timing आजेस्ट कर सकते हैं, अगर मैं यहाँ पे 2 minute का कर दूँ, तो आप देखिए, face blur फिर से आ जाएगा, तो यह face blur करने का बहुत ही easy way है, आप face blur कर सकते हैं, timing आप यहाँ से adjust कर सकते हैं, तो वैसे ही friends आप देख सकते हैं, यह custom blur जो हमने किया, इसमें भी आप timing दे सकते हैं, कब से कब तक का करना है, तो यहाँ से आप timing करके, blur आप जहाँ पे भी देना चाहते हैं, आप जितने मर्जी blur देना चाहते हैं, आप दे सकते हैं, आप यह timing जरूर दीजिए, जो कि यह ब्लर का option आपका वहाँ पे वीडियो में आ जाएगा, तो यह था ब्लर का option, end screen में कोई भी element आप add करना चाहते हैं, वो कर सकते हैं, यहाँ से भी कर सकते हैं, वीडियो, प्ले लिस्ट, सब्सक्राइब, चैनल, सब्सक्राइब, यह थे options वीडियो एडिटर में जो यूटूब प्रोवाइड कर रहे हैं, जो की, awesome है, after uploading, you can also edit your videos, so I hope you like the video, so please let me know, if you need any help, अगर आपको कोई और help चाहिए हैं, और कोई detail information चाहिए हैं, तो I am going to help you, so let me know, I hope you like the video, kindly subscribe, like and share the channel, thank you so much, God bless you all, Namaste, Sashika, Good Day, Aadab, Thank you, bye bye, Take care, Jai Hind, झाल